हम जो भी करते हैं वो सिर्फ हमारा ही अच्छा या बुरा करती है। आपके पेरेंट्स आपसे कुछ भी, यहाँ पर पेरेंट्स भी बैठे हैं कई, जो कई बार बहुत परेशान रहते हैं कि अगर बच्चे नहीं पढ़ रहे हैं। मैं एक चीज आपसे भी कहूंगी, आपके जो बच्चे हैं उन्हें नीचे गिराने के लिए, उन्हें डीमोटिवेट करने के लिए दुनिया में लोगों की कमी नहीं है। हर बंदा उन्हें डीमोटिवेट ही कर रहा है, चाहे उनके फ्रेंड्स हो, चाहे उनके रिलेटिव्स हो, चाहे कोई भी हो, वो उन्हें डरा रहे हैं। एक प्रेशर ऑल टाइम उनके दिमाग में बैठा है। और अगर घर में भी वही चीजें होंगी या हम वही बातें उन्हें बोल रहे होंगे कि तुम कुछ नहीं कर रहे, जैसा मैंने कहा पॉजिटिव स्पीकिंग जो बच्चों को सिखाया गया, वही आपको भी उन्हें यही बोलना है। हम एक बार भी वो अगर फेल होते हैं, हम उन्हें यही कहते हैं, तुमसे नहीं होगा, तुम कुछ नहीं कर रहे, तुम कुछ नहीं कर सकते, ऐसे रहोगे तो कुछ नहीं कर पाओगे। वो जो थोड़ा सा डिप्रेशन में था वो उससे ज्यादा हो गया कि अब तो वो भी बोल रहा है मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा, मैं किसी चीज के लायक नहीं। आपसे जितना हो सके एडवाइस देना अलग बात है, उन्हें समझाना अलग बात है, पर उन्हें डीमोटिवेट करना अलग बात। उन्हें प्रेस करिए जितना आपसे हो सके। अगर वो भी आपसे कहे कि मुझसे नहीं हो रहा, अरे क्यों नहीं हो रहा, तुमसे नहीं तो किससे होगा, तुम कितने अच्छे हो, तुम हर काम अच्छे से करते हो, भले ही वो नहीं करता हो, भले ही वो नहीं करता हो, पर उन्हें प्रेस करिए, तुम हर चीज अच्छे से करते हो, तुम कोशिश करो, इस बार नहीं हुआ, इस बार भले ही कुछ गलती हो गई, अभी डबल मेहनत करना, देखना फिर कैसे नहीं होता है। वो उसे कितनी शक्ति मिलती है, जो सपोर्ट आपसे मिलता है और जो कॉन्फिडेंस मिलता है, आप आइडिया नहीं लगा सकते। थ्री इडियट्स कितनों ने यहाँ देखी है? तो उसमें फरहान कहता है ना अपने पापा से, वो कहते हैं कि क्या नाम है उनका, वो क्या कहेंगे, वो क्या कहेंगे, उनका बेटा हो गया। तो उन्होंने क्या, शर्मा जी ने मेरे रूम में एसी नहीं लगवाया था, वो क्या कहेंगे उससे मुझे फर्क नहीं पड़ता, आप क्या सोचेंगे मुझसे फर्क पड़ता है। तो बच्चों को बाहर वालों से उतना फर्क नहीं पड़ता जितना अपने घर वालों से पड़ता है कि वो उनके बारे में क्या सोचते हैं, वो उन्हें कैसा एनवायरनमेंट प्रोवाइड करते हैं। आप जितना उन पर विश्वास, भरोसा रखेंगे, वो उतना ज्यादा आगे बढ़ेंगे। आपको एक विश्वास दिखाना है कि मुझे पता है तुम कर सकते हो। क्या कर सकते हो ये बोलना जरूरी नहीं। हो सकता है वो जो काम अभी कर रहा हो उसमें वो इतना कंफ्यूज्ड है कि उसे आगे करने का वो चीज मन नहीं है, या वो सोच रहा है कि मैं इसमें आगे नहीं बढ़ सकता, किसी और चीज में उसका टैलेंट है। तो मैं ये नहीं कहूंगी आप पर्टिकुलरली उसी बात के लिए कहें और फिर वो ये बैगेज ले ले कि मेरे मॉम डैड का मन है मैं यही करूं, तो छोड़ो, जिस चीज में टैलेंट है वो नहीं करता, इसी चीज में बढ़ता हूं। मुझे पता है तुम जो भी लाइफ में करोगे उसे अचीव कर लो।
मुझे इतना भरोसा है तुम पर। ये विश्वास आपको अपने बच्चों पर रखना होगा और यही चीजें उन्हें मोटिवेट करेगी। और कितनी ज्यादा आप सोच भी नहीं सकते। मैं जो भी कह रही हूं वो बातें इतनी मोटिवेट नहीं कर सकती जो आप उनसे कहेंगे या जो आप सपोर्ट उन्हें शो करेंगे वो उन्हें कितना आगे बढ़ाएगी। और ये भी मैं अपने सेल्फ एक्सपीरियंस से ही कह रही हूं। आपके घर वाले आपको जितना सपोर्ट करते हैं आप उतना आगे बढ़ते हैं।